फिल्म की शुरुआत में हम एक बिल्ली को पिंजरे में देखते हैं जिसके सामने एक अजनबी दूध का कटोरा रख देता है, पर बीच में एक ग्लू शीट रखकर बिल्ली का पिंजरा खोल देता है। अब जब बिल्ली दूध पीने आती है तो वो उस ग्लू शीट पर चिपक जाती है और वो अजनबी उसकी तरफ अब एक तेज रोशनी डायरेक्ट करता है जिससे वो बिल्ली चीखने चिल्लाने लगती है। जिसके बाद ये सीन अब एक FBI agent Jennifer Marsh की तरफ मुड़ जाती है जो एक ऑनलाइन धोखाधड़ी करने वाले को उसकी आईपी एड्रेस की मदद से उसकी लोकेशन पता लगाकर पुलिस को सूचित करती है। पर तभी दूसरा ऑफिसर उसे एक पेपर देकर कहता है कि ये पुलिस ने भेजा है। दूसरी तरफ पुलिस उसी लोकेशन पर पहुंचती है जो जेनिफर ने बताया था, जिसकी मदद से पुलिस अपराधी को धर लेते हैं। इधर जेनिफर उसी पेपर में लिखी KillWithMe वेबसाइट को सर्च करती है जिसमें उसे उसी मूवी की शुरुआत वाली बिल्ली की लाइव स्ट्रीमिंग दिखाई जाती है। पर जेनिफर अब भी इस बार इतना ध्यान नहीं देती और वहां से घर चली जाती है। शाम को वो फिर से उसी साइट को विजिट करती है, पर अब तक बिल्ली ने अपना दम तोड़ दिया था। अब जेनिफर ऑफिस लौटकर अपने सीनियर को सारी बात बताती है कि उसने इस वेबसाइट को ब्लॉक करने की कोशिश की, पर जब इसे फिर से सर्च किया जाए तो ये फिर से अप एंड रनिंग नजर आ रहा है। ये वेबसाइट अपना सर्वर बार बार चेंज कर लेती है जिससे इसकी आईपी एड्रेस निकालना या इसे पकड़ना बहुत मुश्किल है। शायद इसका मेन सर्वर रशिया से जुड़ा है, पर सीनियर उसके बात को टाल देते हैं ये कहकर कि वो अभी बिजी है। अब अगले सीन में हम एक और आदमी को देखते हैं जो किसी लड़की के पास आकर कहता है कि तुम ही वो हो जिसके पास हॉकी मैच की एक्स्ट्रा टिकट्स है, राइट? पर वो लड़का उस आदमी को बेहोश करके अपनी कार में डाल देता है। दूसरी तरफ जेनिफर को एक FBI agent Griffin फोन करके बताता है कि उस साइट पर किसी इंसान की लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है। जेनिफर तुरंत ऑफिस आकर अपने सीनियर को वो लाइव स्ट्रीमिंग दिखाकर कहती है कि इस आदमी का नाम मिलर है और इसके शरीर पर कट करके इस साइट के नाम लिखा है जिसमें से खून निकल रहा है। उसे किसी तरह की दवा भी दी जा रही है जिसकी जानकारी निकालने पर मालूम हुआ कि इस दवा से उसका खून पतला हो रहा है और ऐसे ही उसका सारा खून निकल जाएगा। साइट पर लिखा है कि जितने लोग इसे देख रहे हैं उतनी जल्दी ये आदमी मरेगा। अब देखते देखते लाखों लोग उस साइट पर एक्टिव होते हैं जिससे दवा का डोज भी बढ़ जाता है। अब जेनिफर के सीनियर डिटेक्टिव एरिक को बुलाते हैं जो कि जेनिफर की मदद करेंगे इस केस में। तभी ग्रिफिन कहता है कि लाइव स्ट्रीमिंग में लाखों लोग जुड़ गए हैं और दवा के ज्यादा डोज के कारण मिलर अब नहीं रहा। और उस साइट पर वो अनजान इंसान लिखता है कि आप सभी का धन्यवाद और अभी और भी बाकी है, जिस पर जेनिफर कहती है कि वो ऐसा नहीं होने देगी। अब अगले दिन मिलर की लाश एक नेता के बेटे की कार में मिलती है, पर पुलिस के उससे पूछताछ करने पर कोई सुराग नहीं मिलता। उसी दौरान जेनिफर को एक लड़के एल्मर की आईपी एड्रेस मिलती है जिससे उसे लगता है कि शायद यही किलर होगा। डिटेक्टिव एरिस उसके घर जाता है जहां उसे कई सारे इलीगल चीजें मिलती है और एरिक उसे धर लेता है, पर जेनिफर के एल्मर की जानकारी निकालने पर उसे मालूम होता है कि ये दोषी नहीं है बल्कि हत्यारे ने हमारा ध्यान भटकाने के लिए ऐसा किया। अगले सीन में हम विलियम नाम के एक आदमी को देखते हैं जो एक लड़के के घर आता है। इस लड़के ने इंटरनेट पर एक कार का इंजन बेचने के लिए कुछ डिटेल्स अपलोड किए थे, जिसे विलियम खरीदने आया है। पर जब विलियम इंजन देखने बेसमेंट जाता है तो वो लड़का विलियम को टेजर गन से बेहोश कर देता है। दूसरी तरफ जेनिफर अपनी बेटी एना का जन्मदिन मना रही होती है कि तभी उसे फोन पर सूचना मिलती है कि उस साइट पर एक और आदमी की लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है। जेनिफर तुरंत ऑफिस के लिए निकलती है, पर तब तक अगले सीन में उस लड़के ने विलियम को बंदी बनाया था और उसी की वीडियो लाइव स्ट्रीम हो रही थी। उसने विलियम के हाथ पैर को सीमेंट में डालकर जमा दिया और हर तरफ तेज फ्लड लाइट जला दी। दूसरी तरफ जेनिफर के पास सीनियर आते हैं जो कहते हैं कि वो एक कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं ताकि लोगों को इस साइट पर जाने से रोका जा सके, पर जेनिफर उन्हें मना करती है क्योंकि कॉन्फ्रेंस से उस किलर की साइट पर और ज्यादा लोग आएंगे। पर सीनियर जवाब देते कि उनके पास और कोई चारा भी नहीं है। अब सीनियर के कॉन्फ्रेंस करते ही उस साइट पर और भी ज्यादा लोग एक्टिव हो जाते हैं, जिससे वो हत्यारा और भी तेज फ्लड लाइट लगा देता है, जिससे विलियम का शरीर और ज्यादा जलने लगता है। जेनिफर और बाकी सभी जब उस लाइव स्ट्रीमिंग को देख रहे होते हैं कि तभी विलियम उस किलर का एड्रेस बताने की कोशिश करता है और एक ऑफिसर उसकी बात को डिकोड कर लेता है। आप सभी उस घर तक पहुंचते हैं, पर तब तक वो हत्यारा वहां से भाग चुका था, जहां उन्हें बस हत्यारा का लैपटॉप मिलता है। घर की जानकारी निकालने पर मालूम होता है कि ये घर उस आदमी का है जो पुरानी चीजें बेचने में शौक रखता है, पर अभी वो कोरिया गया है और हत्यारा शायद इससे सामान खरीदने आता था, जिससे हत्यारे को पता चला कि ये घर खाली है और उसने इस घर का दुरुपयोग किया। दूसरी तरफ हमें हत्यारा फिर से दिखाया जाता है जो अपने कंप्यूटर से जेनिफर की कंप्यूटर को एक्सेस कर रहा होता है, मानो कि उसने जेनिफर का कंप्यूटर हैक कर लिया हो। अगले दिन एनी जब टीवी देखने जाती है तो उसका टीवी नहीं चलता, जिसके कारण वो जेनिफर के कमरे में आ जाती है, जहां जेनिफर के कंप्यूटर में वही साइट चल रही होती है और उस साइट पर जेनिफर के घर की लाइव स्ट्रीमिंग हो रही थी। एनी अब कैमरा ढूंढने के लिए घर के बाहर जाती है और अब जब जेनिफर बाथरूम से बाहर आती है तो उसे ग्रिफिन फोन करके बताता है कि अब उस साइट पर तुम्हारे घर की स्ट्रीमिंग हो रही है। जेनिफर तुरंत कंप्यूटर देखती है जहां एनी घर के बाहर दिखाई देती है। वो अब गन लेकर बाहर आती है, पर अब वहां एनी नहीं मिलती और वो कैमरा भी जो एक कार के ऊपर लगा था। तभी वहां पुलिस भी आ जाती है और उस कार की बूट में विलियम की लाश मिलती है। कुछ समय बाद एरिक जेनिफर के घर आता है। जेनिफर एरिक को बताती है कि एनी के जन्मदिन पर उसे किसी ने एक गेम गिफ्ट किया था, जो गेम उस हत्यारे के तरफ से ही था, क्योंकि उस गेम में ट्रोजन वायरस था जिससे हत्यारे ने मेरे कंप्यूटर की सारी जानकारी निकाल ली। जेनिफर अब अपनी बेटी को उसकी नैनी के साथ किसी सुरक्षित जगह भेज देती है और अब एरिक जेनिफर के बेसमेंट की तलाशी कर रहा होता है कि शायद उसे कोई सुराग मिले। दूसरी तरफ ग्रिफिन जेनिफर को ये बताने के लिए ऑफिस बुलाता है कि उसे पता चल गया है कि हत्यारा कौन है और वो ये सब क्यों कर रहा है। जेनिफर अब तुरंत ऑफिस के लिए निकलती है और तभी ग्रिफिन को एक लड़के का फोन आता है जिसके साथ ग्रिफिन डेट पर जाने वाला था। दरअसल ग्रिफिन ऑनलाइन डेटिंग ऐप का प्रयोग करता था और उसी की लड़की ने ग्रिफिन को डेट पर जाने के लिए एक जगह बुलाया था, पर हम देखते कि वो कोई लड़की नहीं बल्कि वही हत्यारा है जो ग्रिफिन से किसी सॉफ्टवेयर की मदद से अपनी आवाज बदलकर बात कर रहा है। वहीं जब जेनिफर ऑफिस पहुंचती है तो उसे ग्रिफिन नहीं मिलता।
और तभी उस साइट पर ग्रिफिन की लाइव स्ट्रीम चलने लगती है और पूरी एफबीआई टीम इसे देखकर हैरान हो जाती है कि उस कातिल हत्यारे ने एफबीआई वालों को भी अब अपना शिकार बनाने लग गया। हत्यारे ने ग्रिफिन को एक पानी के टैंक में डालकर उसे ऐसे मैकेनिज्म से जोड़ा होता है कि जितने लोग उसे देखेंगे उतना ही सल्फ्यूरिक एसिड पानी में मिल जाएगा, जिससे वो पानी एसिड में बदलकर ग्रिफिन के शरीर को पिघला देगा। अब वो किलर ग्रिफिन को वहीं छोड़कर वहां से चला जाता है, जिससे ग्रिफिन अपनी आंखों की मदद से कुछ बताने की कोशिश करता है। जेनिफर तुरंत एक ऑफिसर को ग्रिफिन का कोड डिकोड करने को कहती है और उस ऑफिसर के उस कोड को डिकोड करने पर उसका अनुवाद आवर सुसाइड होता है, पर तब तक सल्फ्यूरिक एसिड की ज्यादा मात्रा हो जाने के कारण ग्रिफिन की वहीं मृत्यु हो जाती है। शाम को एरिक जेनिफर के घर खाने के लिए आता है और उसे दिलासा देता है क्योंकि जेनिफर ग्रिफिन की मौत से बहुत ज्यादा दुखी थी। एरिक उसके लिए वहीं रात को रुकने का तय करता है। अब जब अगले दिन जेनिफर एक डीवीडी चेक करती है जो ग्रिफिन ने बनाई थी, उस डीवीडी के अंदर ग्रिफिन ने उन वीडियोस को डाला था जो उसे उस लैपटॉप से मिला था जिस घर में विलियम की मौत हुई थी और हत्यारा अपना लैपटॉप छोड़कर भाग गया था। उस डीवीडी में कई सारे आत्महत्या की वीडियो होती है और एक वीडियो में आवर सुसाइड लिखा होता है, जिससे जेनिफर समझ जाती है कि ग्रिफिन इसी वीडियो के बारे में बात कर रहा था। और उस सुसाइड वीडियो में एक आदमी की आत्महत्या की वीडियो होती है जिसकी जानकारी निकालने पर मालूम होता है कि ये मार्श कॉलेज का प्रोफेसर था। एरिक फिर कहता है कि ग्रिफिन को जिस सल्फ्यूरिक एसिड से मारा गया वो मार्श कॉलेज से ही चुराया गया था और जो बिल्ली मरी थी वो इसी ब्रिज के पास एक छोटे से घर से चुराई गई थी जहां इस आदमी ने आत्महत्या किया। अब जेनिफर पूरा केस समझ जाती है और ऑफिस लौटकर सभी को बताती है कि आज से 16 मिनट पहले एक ऑफिसर जेम्स राइली ने अपनी पत्नी की मृत्यु के कारण आत्महत्या कर लिया था और इसी आत्महत्या को एक न्यूज चैनल 12 के रिपोर्टर माइलर ने रिकॉर्ड किया, जो सभी न्यूज वालों ने इस वीडियो को अपलोड किया, जिससे जेम्स के रिश्तेदारों ने न्यूज चैनल वालों को फोन करके इस वीडियो को डिलीट करने की मांग की, जो सारे न्यूज चैनल ने ऐसा ही किया, पर सिर्फ चैनल 12 वालों ने नहीं किया क्योंकि इस वीडियो से उनकी टीआरपी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। उन्होंने एक रिपोर्टर विलियम को वारदात की जगह भेजकर लोकल लोगों से सारी जानकारी निकलवाई कि उस दिन क्या हुआ था। चैनल 12 वालों ने इस जानकारी के साथ फिर से जेम्स की आत्महत्या की वीडियो चलाए और इसी वीडियो को एक लड़के ने रिकॉर्ड करके किलबर्न नाम की एक साइट पर अपलोड कर दिया, जिससे ये वीडियो वायरल हो गया और लाखों लोगों ने इसे देखकर अलग अलग तरह की बातें करने लगे और जेम्स का मजाक भी उड़ाने लगे। जेम्स का एक बेटा भी है ओवेन, जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में बहुत माहिर है, पर उसके माता पिता के गुजर जाने के कारण वो अकेलापन का शिकार हो गया। उसे हॉस्पिटल एडमिट करना पड़ा और उसे छह महीने पहले हॉस्पिटल से छोड़ा गया था। अब वो अपने पिता के घर अकेले रहता है। वहीं KillWithMe साइट का जो लोगो है वो उसके पिता के सर का एक्सरे है। उसके अकेलेपन ने ही उसे हत्यारा बना दिया। उसने सबसे पहले उस लड़की की जान ली जिसने ये वीडियो वायरल किया था।
और उसके ही कंप्यूटर से उसने उस बिल्ली का वीडियो अपलोड किया ताकि किसी को उस पर शक ना हो। उसके बाद उसने KillWithMe साइट बनाई और उसमें लाइव स्ट्रीमिंग करके लोगों को मारने लगा। फिर उसने डेविड को मारा जिसने उसके पिता का वीडियो बनाया था। उसके बाद विलियम को, जो फिर से लोगों से उसके पिता की जानकारी निकालने आया था, और उसके बाद ग्रिफिन को, क्योंकि उसे पता चल गया था कि ग्रिफिन को उसके बारे में सारी जानकारी हो गई है। अब सभी तुरंत जेम्स के घर जाते हैं, पर ओवन वहां से भाग चुका था। पर वहां उन्हें ग्रिफिन की लाश मिलती है जिसे देखकर जेनिफर एकदम दुखी हो जाती है। अब जब जेनिफर ऑफिस लौटती है तो उसकी सीनियर उसे एक हफ्ते की छुट्टी लेने को कहते हैं क्योंकि उसने अपने दोस्त ग्रिफिन को खो दिया। पर जेनिफर सिर्फ एक दिन की छुट्टी का बोलकर घर के लिए निकल जाती है। पर जब रात को जेनिफर घर जा रही होती है कि तभी उसकी कार ब्रिज पर रुककर लॉक हो जाती है। जेनिफर बाहर निकलने की कोशिश करती है, पर तभी कार के रेडियो से ओवन कहता है कि इसी जगह मेरे पिता ने आत्महत्या किया था और लोगों ने उनका वीडियो अपलोड करके वायरल कर दिया और सभी उनका मजाक उड़ाकर खुश हो रहे थे और तुम एफबीआई वालों ने कुछ कदम नहीं उठाया, जिस पर जेनिफर ओवन से माफी मांगती है। ओवन कहता है कि मैंने ही अपने पिता के अपराधियों को लाइव स्ट्रीमिंग करके मारा और उनका भी वीडियो देखकर लोग मजा ले रहे थे। अब जेनिफर कार की कांच तोड़कर बाहर आती है और एक फोन बूथ से एरिक को फोन करके सारी बात बताती है, इसलिए एरिक तुरंत वहां के लिए निकलता है। वहीं अब जेनिफर की कार अनलॉक हो जाती है जिससे जेनिफर उस कार में बैठ जाती है, पर उस कार में ओवन पहले से बैठा हुआ था और वो जेनिफर को टेजर गन से बेहोश कर देता है। अब जब जेनिफर को होश आता है तो वो उल्टा लटकी होती है। ओवन जेनिफर के नीचे ग्रास कटर चालू कर देता है, जिसके बाद ओवन अपना लाइव स्ट्रीमिंग शुरू कर देता है। आप सभी एफबीआई वाले जेनिफर को उस लाइव स्ट्रीमिंग में देखकर एकदम हैरान हो जाते हैं। फिर तभी जेनिफर के सीनियर एरिक को फोन करके ये बात बताते हैं। एरिक अब जब वो लाइव स्ट्रीमिंग देखता है तो वो तुरंत समझ जाता है कि ओवन ये सब जेनिफर के घर के बेसमेंट में कर रहा है और वो पुलिस वालों के साथ जेनिफर के घर के लिए निकल पड़ता है। दूसरी तरफ जेनिफर कैसे तो कोशिश करके एक फायर एक्सटिंग्विशर तक पहुंच जाती है और जब ओवन उसे वहां से निकालने ही वाला होता है तो जेनिफर फायर एक्सटिंग्विशर को ओवन की तरफ शूट कर देती है, जिसके प्रेशर से वो दूर जाकर गिर जाता है। अब जेनिफर अपने आप को कैसे तो छुड़ा लेती है, पर ओवन फिर से जेनिफर पर हमला करने आता है, पर तब तक जेनिफर उसे शूट कर देती है और वहीं भाग्य से एरिक भी आ जाता है। जेनिफर अब लाइव स्ट्रीमिंग पर अपना एफबीआई का बैच दिखाती है, जिससे सभी लोग जो लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे थे उन्हें मालूम हो जाता है कि एफबीआई ने किलर को मार गिराया और इसी के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।